Friends welcome my YouTube channel. आप लोग देख रहे हो मास्टर शेफ और आज का अपना रेसिपी Paneer hariyali tikka. आप लोगों से एक मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करें, आधा देख के कमेंट न करे करें। मैं भी कंफ्यूज होता हूँ, आप भी कंफ्यूज होते हो, तो वीडियो को पूरा देखा करें, सारी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ मैं पूरी वीडियो के बारे में। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलो वीडियो को करते हैं शुरू। ओके गुरु, तो <laughs> सबसे पहले हम लोग पनीर का कटिंग करेंगे। पनीर को इस तरीके से आपने एक शेप में काट लेना है, मतलब कि साइज में, और उसके बाद इस तरीके से आपने क्यूब्स में काट लेना है। टिक्का स्टाइल बोलते हैं इसको, टिक्का स्टाइल में काट लेना आपने। ना साइज को छोटा रखना है ना बड़ा, मीडियम साइज में इस साइज का आपने काटना है। आप लोग देख सकते हो। तो मैं फटाफट कटिंग कर लेता हूँ। इस तरीके से आपने पनीर को कटिंग कर लेना है और एक पोर्शन में आप आठ पीस दे सकते हो इस साइज का। अगर आप इससे बड़ा साइज काटते हो जो तंदूर में आप पकाते हो तो आप छः पीस, ठीक है। मैं ग्रिल पे बनाऊंगा, सिगड़ी पे, ठीक है। तो पनीर हमारा रेडी हो चुका है। इसके अब वेजिटेबल इसमें यूज़ होएगा, वो है कैप्सिकम, टमाटर और प्याज यानी कि कांदा। तो सबसे पहले कैप्सिकम काटेंगे इस तरीके से, डाइस कटिंग काटना हमने कैप्सिकम का, और इसको अच्छे से साफ करके हमने कटिंग करना है। पहले इसको धुल लेना आपने, ठीक है, और उसके बाद इस तरीके से आपने कटिंग कर लेना इस, इस साइज का। छोटा या बड़ा थोड़ा सा हो जाएगा तो कोई बात नहीं। तो इसको कटिंग कर लेता हूँ मैं फटाफट। ये मैंने कटिंग के बारे में बहुत पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, आप जाओ मेरे YouTube channel पर तो लास्ट में एक वीडियो में आप सर्च करना cutting kitchen cutting master chef Indian zero eight, तो मेरा वीडियो आ जाएगा। मैंने टोटल कटिंग के बारे में बता रखा है उसमें कि कैसे किस चीज़ का कटिंग करते हैं और कटिंग के क्या क्या नाम है, मैंने सब कुछ बता रखा है, तो आप जाके चेक कर सकते हो। तो एक प्याज का आपने चार भाग काट लेना और फिर इसको इस तरीके से सिंगल सिंगल करके छुटा देना आपने। इसको डाइस कटिंग बोलते हैं और क्यूब्स क्यूब्स भी बोलते हैं, तो ठीक है, उसमें आप कंफ्यूज नहीं होना। तो इस तरीके से आपने इसको काट लेना है और इसको सिंगल सिंगल। और टमाटर काटते हैं, ये थोड़ा सा ये आप लोग देख सकते हो टमाटर भारी हिस्सा निकाल देना। अब इसको आपने इस तरीके से निकाल लेना और इसमें जो बीज होता है और जो इसका लिक्विड होता है उसको इस तरीके से आपने हाथ से निकाल देना या स्पून से, ठीक है, इस तरीके से। और फिर उसके बाद इस तरीके से आपने कटिंग कर लेना है। मैं पूरा डिटेल में, थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो जाता मेरा, लेकिन मैं पूरा डिटेल में आप लोगों को रेसिपी बताता हूँ और आप लोग को कट कट करके वीडियो देखते हो। टाइम निकाल के थोड़ा एक ही वीडियो देखिए दिन में, लेकिन पूरा देखिए, तो उससे मेरा भी व्यूज़ बनेगा और आप भी सीखोगे। तो ये हमारा कटिंग है। और यहाँ नींबू, ऑयल, ये क्या क्या यूज़ करेंगे हम लोग इसमें, ठीक है। गार्लिक जिंजर पेस्ट और ये ग्रीन चिली पेस्ट और ये है हमारा दही, और इसमें ग्रीन चटनी भी यूज़ होएगा, ठीक है। तो ग्रीन चटनी में इसमें नहीं आया, कट हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ऐड करेंगे ग्रीन चटनी तीन स्पून, और जो ग्रीन चटनी है ना वो थोड़ा मोटा होना चाहिए, उसमें थोड़ा सा पालक मिला देना, थोड़ा सा कोतमीर, पुदीना, मोटा साइज में, मतलब कि एकदम पेस्ट नहीं करना उसका, इस चीज़ का आपने ध्यान देना है। तीन चम्मच इसमें ऐड करेंगे हम लोग दही। मसाले में, सॉरी, सबसे पहले ऐड करेंगे half spoon garlic ginger paste, half spoon से कम रखेंगे ग्रीन चिली पेस्ट, क्योंकि चटनी में भी मिर्ची होती है। मसाले में ऐड करेंगे सॉल्ट, वो मैंने ऐड कर दिया। जीरा पाउडर वन स्पून, चाट मसाला हाफ स्पून, भुना जीरा, जीरे को थोड़ा सा रोस्ट करके वो ऐड कर देना। उसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला और तीन से चार पीस आपने नींबू ऐड कर देना है, कटा हुआ, अक्खा नहीं कटा हुआ। थोड़ा सा मैं इसमें ऐड करूँगा कलर, फूड कलर। आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो, कोई इतना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं दिखा रहा हूँ जिससे कि आप फिर ना बोलो कि सिर्फ आपने कलर यूज़ किया बताया नहीं। तो उसके बाद मैंने तीन चम्मच इसमें ऐड करा इसमें ऑयल, क्योंकि कलर खाने के साथ में, टेस्ट के साथ में कलर भी होना बहुत ज़रूरी है। ग्रीन चटनी से कलर आ जाता है, अगर आप उसमें पालक पेस्ट यूज़ करते हो, थोड़ा सा पालक, तो कलर आ जाता है। लेकिन मैं फिर भी मैंने थोड़ा सा ऐड करा जिससे कि आप लोगों की समझ में आओ, आप बनाओ, मैं दिखाऊं कुछ और और आप बनाओ तो फिर कुछ और बने तो वो मुझे पसंद नहीं है, तो मैं इसलिए मैं कलर भी यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से आपने मिला लेना है। उसके बाद जो वेजिटेबल काटा था दो दो चार चार पीस करके आपने ऐड कर देना है, क्योंकि मैंने एक स्टिक में चार पीस लगाने और मैं दो स्टिक बनाऊंगा तो टोटल आठ पीस लगाने मैंने, तो उसी हिसाब से। फिर उसके बाद आपने पनीर ऐड कर देना और इसको अच्छे तरीके से इस तरीके से मिला देना है। और इसको इसमें मेन क्या होता है ना, आपने इसको कम से कम बीस मिनट इसको रखना है, जिससे कि जो आपको जो मसाला है वो अच्छे तरीके से पकड़ ले। बीस मिनट तक आपने वेट करना है और फ्रिज में रख सको तो फ्रिज में रख देना, नहीं तो बाहर रख देना आपने। और इस तरीके से स्टिक में लगा देना, एक वेजिटेबल एक पनीर, एक वेजिटेबल एक पनीर, इस तरीके से आपने लगा देना। और लास्ट में आपने वेजिटेबल लगाना है जिससे कि वो एकदम रुका रहे, ना कि लूज़ हो जाए, ठीक है। तो लास्ट में आपने वेजिटेबल ज़रूर लगाना है और एक स्टार्टिंग में ज़रूर लगाना है, ठीक है। उसके बाद आप जो वेजिटेबल है वो टमाटर या कैप्सिकम आगे पीछे कर सकते हो, जो भी आपके मन में है। उसके बाद इस तरीके से ग्रिल लेना है आपने और उसमें जो कोयला है वो मीडियम, आप लोग देख सकते हो साइड में मैं ऑर्डर भी बना रहा हूँ और इधर आप लोगों के लिए वीडियो भी बना रहा हूँ। और आप लोग वीडियो पूरा नहीं देखते तो थोड़ा सा मन खट्टा हो जाता है, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ते, वो नहीं होता। बहुत ज़्यादा मेरे साथ में मगजमारी है, आप विश्वास नहीं कर सकते। सुबह के चार बज चुके हैं, लेकिन मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आज संडे है और मैं संडे का बिजनेस, मैं सैटरडे का बिजनेस किया हूँ और संडे हो चुका है और फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ और आप लोग वीडियो शेयर नहीं करते। जब आप चलो ये बात की बात है, आपकी मर्ज़ी, आप लोग करो ना करो, भाई हमारा काम है मेहनत करना, हम लोग मेहनत कर रहे हैं और ईमानदारी से। और जब हाफ डाउन हो जाए तो उसके बाद आपने ऑयल और बटर को लगा देना है।
और इसको आपने घुमाते रहना है। और ये पनीर क्या होता है ना, घूम जाता है, तो आपने एक स्टिक लेना, खाली स्टिक, और उसकी सहायता से पनीर को रोक देना आपने। इस तरीके से आप लोग देख सकते हो जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ इस तरीके से, क्योंकि ये आप इधर करोगे तो घूम जाता है। तो इस तरीके से आपने साइड में इसके स्टिक लगा देना है और इस तरीके से रोक देना है। और इसको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट में पक जाएगा। और जब हाफ डाउन हो जाए तो उसके बाद आपने चारों तरफ इसके ऑयल लगाना है। हाफ डाउन होने के बाद जब तक कि आपका मसाला सूख ना जाए जब तक आपने लगाना है। और ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी होता है तंदूर का कोई सा भी आइटम हो, चाहे chicken mutton veg non veg जो सा भी आप रहने दो, ऑयल लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो कबाब है ना वो ड्राई नहीं होता। तो इस चीज़ का आप ध्यान दिए। मेरे पास हमेशा ये कमेंट आता है, सिर्फ हमारा चिकन ड्राई हो जाता है, पनीर ड्राई हो जाता है, कोई से भी कबाब का नाम लेके बोलते हैं ड्राई हो जाता है, क्योंकि आप लोग ऑयल नहीं यूज़ करते हो इसलिए। जो हमारा हरियाली सॉरी Paneer hariyali tikka है वो रेडी हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। तीन से चार मिनट लगता है, ठीक है। अब इसको आपने इस तरीके से पिकअप करा देना, ऊपर से हल्का सा बटर लगा देना है, नींबू है तो नींबू एक ऊपर से नींबू डाल देना है। और आप चाहो तो इसको स्टिक से इस तरीके से निकाल भी सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा इसको क्रिस्पी करना है तो थोड़ा और पका सकते हो, लेकिन ये जो है परफेक्ट पका हुआ है। इस तरीके से आप पिकअप करा सकते हो। कमेंट करके बताना कि कैसी लगी आपको रेसिपी। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।